दोस्तों, आज के क्लास में हम Speedy Current Affairs वार्षिकांक 2024 July Edition में दिया गया चैप्टर पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी का प्रमुख OneLiner कवर करेंगे। मेरा नाम Priyanka है और मेरी क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। उड़ीसा तट के पास उड़ीसा तट के पास शोधकर्ताओं ने स्नेक ईल की एक नई प्रजाति ओफिचथस सूर्या ई की खोज की है। उड़ीसा तट के पास शोधकर्ताओं ने स्नेक ईल की एक नई प्रजाति ओफिचथस सूर्या ई की खोज की है। वेनेजुएला अपने सभी ग्लेशियर को खोने वाला पहला देश बना। वेनेजुएला अपने सभी ग्लेशियर को खोने वाला पहला देश बना है। उत्तराखंड पर्यटन ने भारत का पहला खगोल पर्यटन अभियान नक्षत्र सभा लॉन्च किया। उत्तराखंड पर्यटन ने भारत का पहला खगोलीय पर्यटन अभियान नक्षत्र सभा लॉन्च किया। अर्जेंटीना के वैज्ञानिकों ने 90 मिलियन वर्ष पुराने शाकाहारी डायनासोर को खोजा है। अर्जेंटीना के वैज्ञानिकों ने 90 मिलियन वर्ष पुराने शाकाहारी डायनासोर को खोजा है। मैक्सिको के चेतुमल खाड़ी में दुनिया का सबसे गहरा तामजा ब्लू होल मिला है, जिसकी गहराई 1380 फीट है। मैक्सिको के चेतुमल खाड़ी में दुनिया का सबसे गहरा तामजा ब्लू होल मिला है, जिसकी गहराई 1380 फीट है। केरल के अगस्त्यमाला बायोस्फीयर रिजर्व में नई लुप्तप्राय वालसलम प्रजाति की खोज की गई है। कोल्लम के पास खोजी गई आस्कोपॉड की एक प्रजाति का नाम इसरो के नाम पर रखा गया है।
बेंगलुरु के प्रोफेसर जयंत मूर्ति के नाम पर एक क्षुद्र ग्रह का नाम रखा गया। उड़ीसा का गुप्तेश्वर वन, उड़ीसा का गुप्तेश्वर वन जैव विविधता विरासत स्थल घोषित। उत्तर प्रदेश सरयू में अपना पहला कछुआ संरक्षण रिजर्व स्थापित करेगा। उत्तर प्रदेश सरयू में अपना पहला कछुआ संरक्षण रिजर्व स्थापित करेगा। मेघालय का बर्नीहाट 2023 में भारत का सबसे प्रदूषित शहर रहा। मेघालय का बर्नीहाट 2023 में भारत का सबसे प्रदूषित शहर रहा। इंदौर को सातवीं बार देश का सबसे साफ शहर का खिताब मिला। इंदौर को सातवीं बार देश के सबसे साफ शहर का खिताब मिला है। सिंगापुर का चांगी हवाई अड्डा विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा बना। सिंगापुर का चांगी हवाई अड्डा विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा बना है। भारत ने श्रीलंका के पर्यटन स्रोत के रूप में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। भारत के सबसे बुजुर्ग स्लॉथ भालू बबलू का भोपाल में निधन हो गया। भारत के सबसे बुजुर्ग स्लॉथ भालू बबलू का भोपाल में निधन हो गया। आईयूसीएन रेड लिस्ट के अनुसार मीठे जल की 25 प्रतिशत मछलियां लुप्त होने को है। अफगानिस्तान को पछाड़कर म्यांमार अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक बना है। उत्तराखंड राज्य में रेंज पावर इंफ्रा द्वारा 500 मेगावाट का सोलर पार्क बनाया जाएगा। चीन ने दुनिया का पहला fourth generation nuclear reactor power plant शुरू किया है। गुजरात ने घोल मछली को राष्ट्रीय मछली घोषित किया है। गुजरात ने घोल मछली को राज्य मछली घोषित किया है।
अरुणाचल प्रदेश में म्यूजिक फ्रॉग की नई प्रजाति मिली है। अरुणाचल प्रदेश में म्यूजिक फ्रॉग की नई प्रजाति मिली है। समुद्र के अंदर ज्वालामुखी विस्फोट के बाद जापान को एक नया द्वीप मिला। समुद्र के अंदर ज्वालामुखी विस्फोट के बाद जापान को एक नया द्वीप मिला है। पंजाब के नवा पिंड संदारा गांव को भारत के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का 2023 का पुरस्कार मिला है। पंजाब के नवा पिंड संदारा गांव को भारत के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का 2023 पुरस्कार मिला है। उदयपुर भारत का पहला वेटलैंड शहर बनेगा। उदयपुर भारत का पहला वेटलैंड शहर बनेगा। तमिलनाडु का तट मंदिर भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल बना। तमिलनाडु का तट मंदिर भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल बना। 18 अक्टूबर को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने पटना में चौथा बिहार कृषि रोड मैप 2023 से 28 लॉन्च किया। बिहार सरकार ने इस कृषि रोड मैप के लिए एक लाख चौंसठ हजार करोड़ रुपए का बजट बनाया है। 18 अक्टूबर को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने पटना में चौथा बिहार कृषि रोड मैप लॉन्च किया है। बिहार सरकार ने इस कृषि रोड मैप के लिए एक लाख चौंसठ हजार करोड़ रुपए का बजट बनाया है। Veerangana Durgavati tiger reserve. Veerangana Durgavati tiger reserve Madhya Pradesh का सातवां और भारत का चौवनवां टाइगर रिजर्व बन गया है। 29 जुलाई 2023 को बाघ दिवस पर जारी रिपोर्ट के अनुसार बाघों की आबादी 6.1 प्रतिशत वार्षिक वृद्धि के अनुसार 3925 हो गई है। Bengaluru Bengaluru world cities culture programme WCCF में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर बन गया है।
भारत का पहला मत्स्य पालन अटल इनोवेशन सेंटर केरल में स्थापित किया जाएगा। भारत का पहला मत्स्य पालन अटल इनोवेशन सेंटर केरल में स्थापित किया जाएगा। भारत का पहला वैदिक थीम वाला पार्क वेद वन पार्क की शुरुआत उत्तर प्रदेश के नोएडा सेक्टर 78 में किया गया। भारत का पहला वैदिक थीम वाला पार्क वेद वन पार्क की शुरुआत उत्तर प्रदेश के नोएडा में किया गया। कमल की नई किस्म नमो 108 का अनावरण किया गया। असम में मानव हाथी संघर्ष की बढ़ती समस्या के समाधान के लिए गजकोथा अभियान शुरू किया है। हाल ही में तेलंगाना में हैदराबाद के रंगारेड्डी जिले के एनिकेपल्ली गांव में जैन तीर्थंकर की मूर्तियां तथा शिलालेख वाले दो वर्गाकार स्तंभ मिले हैं। उत्तर प्रदेश के दुधवा टाइगर रिजर्व में दुर्लभ पक्षी जेडन बैबलर देखा गया। संयुक्त अरब अमीरात विश्व की सबसे बड़ी आईयूसीएन विश्व संरक्षण कांग्रेस 2025 की मेजबानी करेगा। मिजोरम में उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति गेको मेजोरमेसिस मिली। मिजोरम में उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति गेको मेजोरमेसिस मिली। मेघालय की गुफा में मेढक की नई प्रजाति अमोलॉप्स सीजू खोजा गया। शोधकर्ताओं की एक समूह ने केरल में अक्कुलम और वेम्बनाड झीलों के किनारों से तितली की नई प्रजातियों की खोज की है। आईसीएआर ने तमिलनाडु के नाम पर कुड्डालोर तट पर मछली की एक नई प्रजाति मोरे ईल की खोज की है। पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने गुरुग्राम हरियाणा में अरावली पर्यावरणीय पर्दा परियोजना का अनावरण किया है।
मैथेन मेथेनॉल से चलने वाली पहली बसों का अनावरण बेंगलुरु में किया गया। मेथेनॉल से चलने वाली पहली बसों का अनावरण बेंगलुरु में किया गया। हिमाचल प्रदेश सरकार ने 2025 तक भारत का पहला हरित राज्य बनने का लक्ष्य रखा है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने एच डी तैंतीस पचासी नामक गेहूँ विकसित की। मुंबई ने दूसरी बार tree city of the world 2022 का खिताब जीता है। मुंबई ने दूसरी बार tree city of the world 2022 का खिताब जीता है। देश में पहली बार लिथियम का भंडार रियासी जम्मू कश्मीर में मिला। अरुणाचल प्रदेश में ब्रेन वेल्बर लीसू की नई प्रजाति की खोज की गई है। भारत का पहला dark night sky reserve Ladakh में बनेगा। भारत का पहला dark night sky reserve Ladakh में बनेगा। भारत के नौ राज्य दुनिया के अधिक जोखिम वालों राज्यों में शामिल हैं। तमिलनाडु जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला पहला राज्य बना है। तमिलनाडु जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला पहला राज्य बना है। भारत का पहला परिवर्तित जैव गांव त्रिपुरा का दासपाड़ा गांव बना। भारत का पहला परिवर्तित जैव गांव त्रिपुरा का दासपाड़ा गांव बना है। तमिलनाडु सरकार ने मुद्देर जिले के अरिटापट्टी और मीनाक्षीपुरम गांवों को राज्य का पहला जैव विविधता विरासत घोषित किया है। पर्यावरण की रक्षा के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 20 अक्टूबर 2022 को केवड़िया में मिशन लाइफ की शुरुआत की। अन्नामलाई रिजर्व ने तमिलनाडु के कोयम्बटूर में जंबो ट्रेन्स लॉन्च किया है। राजस्थान के बांसवाड़ा के मानगढ़ धाम राष्ट्रीय स्मारक घोषित। राजस्थान के बांसवाड़ा के मानगढ़ धाम राष्ट्रीय स्मारक घोषित।
तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ मैं किसी नए टॉपिक के साथ अगले क्लास में। जय हिंद, थैंक यू.